हाथों की लखीरों पर जाता विश्वास नहीं किया करो क्योंकि नसीब उनका भी होता है जिनके हाथ नहीं होते हैं टौफ करने का सपना आपकी आँखों में है आइस बढ़ने की बहुत इक्षा है आपकी लेकिन आपकी समस्य वही घिसी पुरानी है क्या करे बढ़ाय मन नहीं लगता है बढ़ने के लिए बैठते हैं तो मीन आने लगती हैं क्या करे क्योंने लगता भाई जब सपने तुम्हारे है तो उन्हें पुरा करने की जिवेवारी भी तुम्हारी है ना जब टॉफ करना है तो कोई दूसरा पढ़ाय थोड़ी करेगा, करना तो तुन ही होगा, अगर कोई और टॉफ कर सकता है तो आफ क्यों ने कर सकते हो, टॉफ करने वाला भी तो एक इंसान ही होता है, और आफ को तो खुशी होना चाहिए कि आफ एक इंसान हो, जब कोई दूस बड़ी रुकावट है देखो अकर कुछ अच्छा करना चाहत की हो ना इसके साथ तब तक रहो जब तक इसकी जरूरत हो वरना इसे छूओ भी मत आप रोप क्या सुचते हो कि टॉपर मॉइल नहीं चलाता होगा क्या अरे चलाता है भाई वह भी मॉइल चलाता है हाँ साथ दुनिया के हर सफल इनसान के पास मॉ वाईल है परन्तो तुम्हारे तर्फाल्तो का यूज नहीं करते हैं ऐसे वाईल चीजों को देखने के लिए इन करते हैं वो अपना समय परवात नहीं करते हैं बलकि जब भी मॉवाइल का यूज करते हैं तो केवल पढ़ाई के लिए मोटिवेशन के लिए अगर वो यह सब कर सकता है तो आप क्यों ने कर सकते हो अगर मॉवाइल हाथ में आते ही अपने आप आपके उंगलिया फेस्वुक, वाट्सब, टेलिगरम आदि जो गेम सब है उस पर चली जाती है तो छोड़ दो ना मॉवाइल को सुना यह दुनिया बहुत अजीव है वह केवल रिजार्ट देखती है कम माक्ष आ जाए तो हसी बनाने वाले की कमी नहीं होती है बात दिमाग में भर लो जिस समय कोई सल होता है न यह कम माक्ष आता है न तो दुनिया केवल उस पर नहीं हसते जिसके कम माक्ष आ है बलकि यह दुनिया उसके माबाप का भी मजाख बनाती है और उसके टीचर्स का भी मजाख बनाते है तो क्या तु यही चाते हो कि तुम्हारे माबाप का तुम्हारे परिवार का और तुम्हारे टीचर का कोई मजाख बनाए सुनो भाई सुनो ऐसा कही मत होने देना बहुत उमीद लगा रखी है आपके माबापने बहुत पहनत करते हो आपके लिए क्या आप ऐसे हैं उनके मजाक बढ़ने दोगे क्या होगा उनकी उम्मिदों का जागो भाई जागो लग जाओ आज से पढ़ाई में आज ही एक टाइम टोल बना लो और पढ़ाय सुल कर दो अरे यार मैंने तो यह क्या कर देख टाइम टोल बना लिया आपने तो इस साल कम से कम दसवाट टाइम टोल बना लिया है और हमेशा आप सोचते हैं इसे मैं कल से फॉलो करूंगा उसे मैं पढ़ाय करूंगा मंगलबार से पढ़ाय करूंगा एक कारिक से पढ़ाय करूंगा प्रंतो यह सब आपके बस की बात नहीं है क्या सोज रखा है तुमने तुमसे अच्छा तो जानवर हैं जो हर काम को सही समय पर पुरा कर लेते हैं वो भी प्राकिर्थिक रूप से उसमें दिमाग नहीं है और आप दिमाग वाले एक स्वस्त इंसान हो फिर भी अपने सपने को मार देने में लगे हुई हो जो समय हाथ से निकल जाएगा यार रखना वो आपस नहीं आने वाला है सुनो एक और बात सुनो अगर यह सोच रखा है न कि तुम्हारे बाप के पास बहुत सारा पैसा है तो भाई अगर तुम और सफल हो गए तो तुम्हार जिंगी तो उन पैसों से कर जाएगा जो तुम्हारे बाप ने कमा कर रखे हैं लेकिन दुनिया मजाक बनाएगा तुमको कहेगा यह देखो निठला यह देखो कम चोड बाप के पैसे को राता है बाप के पैसे को यूज करता है क्या यह सब तुमको अच्छा लगे जा मेरे हिसाब से दिकार है ऐसे बक्ति पर जो इस तरह के सब्दों को सूनेगा हाँ और काट भी यह ना अपने जिनकी बाप के पैसे से खर्च कर भी दिये ना उनके सब पैसे तो अपने बच्चों को क्या देकर इस दुनिया से जाओगे ऐसे ही छोड़ जाओगे वहें खाली हाथ कौन जिनवार होगा उसका आप होंगे आप यह कभी आपने सोचा है और यदि आपके पिता के पास ज्यादा पैसा नहीं है तब तो उन्हें पढ़ाना ही होगा इसके अलावा अपने सब्दों को पुरा करने का कोई और तरीका है कि नहीं आपके पास अब भी सम पढ़ाय को टालना छोड़ दो यह करना छोड़ दो कि मुझे पढ़ाय मनने लगता है अरे भाई आपके साथ समस्या है कि आप पढ़ाय करने को अपना लग्स समझ बैटे हो एस्टरी कोई गोल नहीं हो सकती वह तो आपको गोल तक पहुचाने का एक रास्ता है जिस दिन आपने रास्ता सही तरीके से पार कर लिया फिर तो फिर आप अपनी मंजिल आपको अवस्य मिल जाएगी अपने आप आपकी मंजिल मिल जाएगी तब आपको पढ़ने के लिए कोई नहीं कहेगा अपने सपनों के खातिर पढ़ो अपने माँ बाप के खातिर पढ़ो अपन जीवन साथी बनाना चाहते हो तुमने सपना देखा है ना तो तुम को ही पढ़ना पढ़ेगा तुम जिससे प्यार करती हो ना उसके लिए कम से पढ़ो जिससे तुम जिन्गी वर खुछ रख पाओ कम सकम आज से रुठान लो इतना नहीं हो सकते कम सम उस दुस्मन के लिए जो तुझे कहता है यह जिन्गी में कुछ नहीं कर पाएगा यह परने में बहुत कम जोड हैं इससे कुछ नहीं होने वाला है अरे पर करके मन जिल पागर कुछ दिखा दो जो मैं भी कुछ कर सकता हूं उसे तुम जबाब दो अपने सब्दों से अपने रिजल्ट से अपन कर सकते हैं अंत में मैं आपके लिए एक सैरी बोला जाओगा ना संघर्स ना तक्लिप तो क्या मजा है जीने में बड़े बड़े तुफान थम जाते हैं जब आग लगी हो सीनी में अपनी कीमत उतनी रखिए जो आदा हो सके अगर अनमोल हो गए तो तनहा हो जाओगे थैं झां झौ झांचो झां झां उना हो जाओबे तन Tam